ये है ड्रम ब्रेक और ये है डिस्क ब्रेक। ये मिंटोस ज़िंदगी है, ये है आम ज़िंदगी। अगर आप ख़रीदने जा रहे हैं ड्रम या फिर डिस्क ब्रेक वाली Bike या फिर स्कूटर, आप ध्यान रखें। तो आज मैं आपको बताऊंगा कि आपको ड्रम ब्रेक खरीदनी चाहिए या फिर डिस्क ब्रेक खरीदनी चाहिए, इनके क्या फ़ायदे हैं, इनके क्या नुकसान हैं। और यही नहीं, जैसे ये तो आप गूगल पे पर भी सर्च कर सकते हैं, लेकिन जैसे अगर आप इनको ख़रीद लेते हैं भाई, तो आगे चलकर इसमें कितने पैसे लगने वाले हैं इसको रिपेयर करवाने में, या फिर यहाँ पर कितने पैसे लगवाने हैं, इस वीडियो में मैं आपको पूरा डिटेल से बताने वाला हूँ। क्योंकि भाई हमारे एक सब्सक्राइबर को एक स्कूटर लेना था, उनको कन्फ्यूजन थी कि वो ड्रम ब्रेक लें या फिर डिस्क ब्रेक लें, तो उन्होंने मुझे मेल किया था, तो मैं स्पेशली बना रहा हूँ जिससे आप लोग जानकारी कर सकें। और इसमें वो जानकारी मिलेगी आपको जो आपको गूगल पर भी कभी ढूंढने से भी नहीं मिलेगी। इसलिए वीडियो के साथ बने रहें, बिल्कुल भी स्किप ना करें, जिससे आपको जानकारी पूरी मिले। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें और दोस्तों के साथ शेयर करें। सबसे पहले आप देखेंगे कि ये है ड्रम ब्रेक। ये 130 mm की ड्रम ब्रेक आती है, इसमें 110 mm की भी ड्रम ब्रेक आती है। लेकिन जैसे अभी आप देख रहे हैं 130 mm की ड्रम ब्रेक। यहाँ पर आप देखेंगे ये है डिस्क ब्रेक। इसमें जैसे पेटल डिस्क, बहुत सारी डिस्क आती है, हम उनकी बात नहीं करेंगे, हम इनके फ़ायदे और नुकसान की बात करेंगे। इसमें दो सौ छिहत्तर एम एम, तीन सौ एम एम, तीन सौ बीस एम एम, दो सौ अस्सी एम एम, दो सौ चालीस एम एम, ऐसे डिस्क ब्रेक के कई प्रकार के मॉडल आते हैं। तो वहाँ पर वो अलग बात हो गई, लेकिन इनके फ़ायदे क्या हैं, नुकसान क्या है, इसकी हम बात करेंगे इस वीडियो में। सबसे पहले आप देखेंगे कि ये है ड्रम ब्रेक। अब ड्रम ब्रेक में क्या होता है, नॉर्मली जैसे ये ड्रम लगा हुआ है, यहाँ पर ये केम लगी हुई है। अब केम ये कनेक्ट है वायर से। ये ओल्ड मॉडल Bike है, अगर ये न्यू मॉडल Bike होती इसमें एस बी ब्रेकिंग सिस्टम होता तो इसमें दो तार लगी होती जिससे दोनों ब्रेक एक साथ लगती हैं, लेकिन वो अलग बात हो गई। यहाँ पर जैसे अगर आप देख रहे हैं भाई, तो यहाँ पर एक ब्रेक शू इधर लगा है और एक ब्रेक शू इधर लगा है। जब आप इसको ऐसे दबाते हैं तो दोनों ब्रेक शू फैल जाते हैं और उसके बाद इसमें ब्रेक लग जाती है। ये है इसका नॉर्मल मैकेनिज्म कि मतलब इस प्रकार से ब्रेक लगती है और ये तार के थ्रू होती है। जैसे यहाँ पर तार ऐसे जाती है, ऐसे जाती है और ऐसे जाने के बाद यहाँ पर होती है। और यहाँ पर आप देखेंगे ऐसे ब्रेक आप लगाते हैं और जब आप ऐसे लगाते हैं तो यहाँ पर ये चीज़ देखिए, मैं आपको दबाकर दिखाता हूँ। ये देखिए, ये ऐसे होता है, फिर इससे ही आपकी ब्रेक लगती है। लेकिन वहीं अगर आप देखेंगे डिस्क ब्रेक में, तो यहाँ पर एक प्लेट लगी होती है। ये जो आप इसके सुराख देख रहे हैं, इससे एयर पास होती है जिससे ये जल्दी ठंडी हो सके। कुछ लोगों का मिथ ये है, जब नई नई डिस्क ब्रेक आई थी तो भाई कुछ लोग ये सोचते थे कि अगर वो डिस्क ब्रेक लगाएंगे तो इसमें से एक जैसे लोहे की छड़ निकलेगी और सीधा इसमें घुस जाएगी और ब्रेक लग जाएगी, इसलिए कुछ लोग ब्रेक नहीं लगाते थे। तो पहले बहुत सारे मिथ थे डिस्क ब्रेक को लेकर, डर था लोगों के अंदर, लेकिन अब वो डर निकल चुका है क्योंकि हम लोगों ने वीडियो बनाकर बहुत सारी जानकारी बांटी हुई है, इसलिए आप लोग ज़रूर देखें उनको भाई। यहाँ पर जैसे इसमें क्या होता है नॉर्मली, अगर आप इस Bike में देखेंगे, मैं आपको पूरा मोड़ के दिखा देता हूँ।
यहाँ पर क्या होता है, आप डिस्क ब्रेक के मैकेनिज्म को देखें, एक डिस्क पैड यहाँ पर लगा हुआ है, ये आप देख रहे हैं मेरी उंगली की तरफ, और एक डिस्क पैड यहाँ पर इस तरफ लगा हुआ है। तो इससे क्या होता है कि जब आप ब्रेक दबाते हैं यहाँ पर, ये देखिए, जब आप यहाँ पर दबाते हैं तो वो दोनों डिस्क पैड क्या होते हैं, इसको ऐसे चिपका लेते हैं, ऐसे ऐसे चिपक जाते हैं। तो इससे क्या है कि बहुत हार्ड कोर ब्रेकिंग लगती है, मतलब बहुत ज़्यादा अच्छी ब्रेकिंग लगती है। इसमें क्या होता है, जैसे इस ड्रम ब्रेक में क्या होता है कि जब आप ब्रेक लगाते हैं तो उसमें वो फैलते हैं, उसमें घर्षण ज़्यादा होता है और इसमें भी घर्षण होता है, लेकिन ये बहुत ज़्यादा अच्छी तरीके से ब्रेक लग जाती है। ये सभी लोग जानते हैं। अब आप पूछोगे कि ये तो हम जानते हैं, इसके अलावा कुछ बताओ। तो देखो दोस्तों, ये तो सारी चीज़ें हैं। अब इसमें एक बात बता दूं कि ये सस्ती अगर ड्रम ब्रेक वाली Bike लेंगे तो लगभग पाँच हज़ार रुपये कम कीमत में मिलेगी। अगर आप डिस्क ब्रेक वाली लेंगे तो उसमें पाँच हज़ार रुपये ज़्यादा लगेंगे। प्लस अगर आप एबीएस वाली लेंगे तो उसमें पाँच हज़ार और ज़्यादा लगेंगे, मतलब दस हज़ार रुपये महंगी रहेगी एबीएस ब्रेकिंग सिस्टम वाली Bike. तो ये चीज़ आपको ध्यान देना है। तो यहाँ पर हम एबीएस की बात नहीं कर रहे हैं, हम बात कर रहे हैं डिस्क ब्रेक की। तो अभी जैसे आप देखेंगे इसमें वायर नहीं होती है, इसमें एक मेजर किट लगी होती है यहाँ पर, जो यहाँ पर जब आप दबाते हैं यहाँ पर एयर निकलता है, यहाँ पर ऑयल भरा रहता है और यहाँ पर लिखा रहता है warning use only dot three R dot four brake fluid oil, ठीक है, बाय ब्रेक की ब्रेक है। यहाँ पर ये पाइप लगी हुई है, जब आप दबाते हैं तो यहाँ से ऑयल का प्रेशर जाता है। इसीलिए आपने देखा होगा बहुत सारे बोलेरो में, ट्रक में लिखा रहता है पावर ब्रेक, क्योंकि जब आप देते हैं, जब ब्रेक लगाते हैं तो यहाँ पर आता है प्रेशर ऑयल का और ये दोनों ब्रेक स्विच चिपक जाते हैं, उसके बाद ब्रेक इसमें से लग जाती है। तो भैया ये तो सब कोई जानता है। अब आप पूछोगे यार Mintu भाई कुछ नया बताने के लिए कह रहे थे तो कुछ नया बताओ। देखो भाई, अगर इसकी बात करें कि अगर आप, अब यहाँ पर मेन जानकारी शुरू होती है कि इन नुकसान क्या है, फ़ायदे क्या हैं। अगर आप इस ड्रम ब्रेक वाली Bike लेते हैं तो इसमें खर्चा बहुत कम आता है। जैसे अगर ब्रेक जाम होने लगी तो आप ज़्यादा से ज़्यादा इस केबल को चेंज करवाएंगे। ये ब्रेक केबल है, ये पूरी केबल बहुत ज़्यादा ज़्यादा डुप्लीकेट ले लेंगे अस्सी सौ रुपये में आ जाएगी, ओरिजिनल लेंगे डेढ़ सौ रुपये में आएगी। अगर आप ब्रेक शू चेंज करवाएंगे तो जैसे बहुत ही ज़्यादा लोकल लेंगे तो अस्सी सौ रुपये का आ जाएगा, एक सौ बीस रुपये का आ जाएगा, और ओरिजिनल लेंगे तो ढाई सौ रुपये का आ जाएगा। इसको कोई भी रिपेयर कर सकता है। इसमें जब ये ब्रेक केबल जाम हो जाएगी तभी आपकी ब्रेक जाम, जैसे ये मान लीजिए, देखिए इसकी हालत ख़राब है, ये पुरानी हो गई है, ये कट गई है, तो कटने से क्या होता है कि इसके अंदर धूल मिट्टी ज़्यादा जाती है और कभी आपकी किसी मैकेनिक ने आपको दिखाने के लिए इसमें ऑयलिंग कर दी तो उससे वो क्या होगी, जाम हो जाएगी। तो फिर होगा ये कि जब आप ब्रेक लगाएंगे, यहाँ पर देखें, जब आप ब्रेक लगाएंगे तो ये वापस नहीं जाएगी, तो इससे क्या होगा कि आपकी Bike की ब्रेक जाम हो जाएगी। तो ऐसे में थोड़ा बहुत जैसे Bike जाम चलती है लेकिन गिरने का ख़तरा बहुत कम रहता है। लेकिन इसके पार्ट जैसे कि सिर्फ इसमें आपको ये केबल चेंज करना पड़ता है और ब्रेक शू चेंज करना पड़ता है, और ज़्यादा से ज़्यादा आप इस केम को निकलवा के इसमें तेल ग्रीस ये सारी चीज़ें लगवा देंगे तो मतलब ये बहुत ही मतलब इजी टू यूज है और इजी टू रिपेयर है, दिक्कत कोई नहीं है। बहुत ज़्यादा ज़्यादा जैसे ड्रम प्लेट आप देख रहे हैं, ये ड्रम प्लेट आपको चेंज करवानी पड़ेगी तो भी आपको कोई दिक्कत नहीं होगी।
लेकिन लेकिन मेरे भाई अब यहाँ पर सुनो, इसमें क्या होता है, इसमें क्या खतरा होता है। बाई चांस अगर आपकी Bike का कहीं गिरी या कहीं कोई एक्सीडेंट हुआ तो इसके टेढ़े होने के चांस हो जाते हैं, और जब ये टेढ़ी हो जाती है तो फिर ये सही नहीं चलती है, उसको आपको चेंज करवाना पड़ता है क्योंकि उससे फिर ब्रेक लगेगी नहीं। दूसरी चीज़, जब Bike पुरानी हो जाती है तो ज़्यादातर जैसे कई केसेस में ये हुआ है कि ब्रेक चलते चलते अपने आप लग जाती है और राइडर गिर के हाथ पैर तोड़वा लेते हैं। अब यहाँ पर मैं डरा डरा नहीं रहा हूँ, कुछ ही केस में ऐसा हुआ, सबके साथ ऐसा नहीं हुआ है। अगर सस्ता नशा रहेगा, सस्ता नशा का मतलब कि सस्ती ब्रेक रहेगी, सस्ती गाड़ी रहेगी तो दिक्कत हो सकती है। लेकिन यहाँ पर अगर आप देखेंगे, जैसे ये मैं आपको एफजेड दिखा रहा हूँ, इसमें भी जाम होता है। यहाँ पर आपको ये भी ध्यान देना होगा, थोड़ा सा ये देख लें आप कि जैसे ये दो पिस्टन यहाँ पर लगे हुए हैं, जब ऑयल आता है तो ये पिस्टन जाके ब्रेक शू को दबाते हैं और यहाँ पर ब्रेक शू उसको पकड़ लेते हैं डिस्क प्लेट को। तो नई नई पे तो कोई दिक्कत नहीं रहती, इसको तो कोई आपको बताता नहीं है। लेकिन जब Bike पुरानी होती है मेरे भाई, तो यहाँ पर जो मेजर किट लगी रहती है उसके अंदर जो पिस्टन रहता है उसमें एक रबड़ रहती है, वो रबड़ फूल जाती है और फूलने के बाद भाई फिर तो भाई जो समस्या शुरू होती है, जैसे ही आप ये ब्रेक लगाते हैं ये वापस नहीं जाती है। और उसके बाद जब वापस नहीं जाती है तो या तो आपकी Bike चलती रहेगी तो बहुत जाम चलने लगेगी, आपको रुकना पड़ेगा, या फिर कई केसेस में ऐसा हुआ चलते चलते ब्रेक जाम हो जाती है, फिर वो पलट जाते हैं। और ये बहुत ही केसेस में, मतलब निन्यानवे परसेंट नहीं हुआ, एक परसेंट में ये हुआ है। कुछ लोगों को पेचकस रख के चलना पड़ता है, तब यहाँ से उसको फ्री करके वो चलते हैं। ये बहुत पहले होता था, अब इतनी ज़्यादा आपको दिक्कत नहीं देती हैं, लेकिन फ़िलहाल इसमें दिक्कत आती है। और कभी-कभी कुछ ऐसे केस होते हैं कि जैसे ये रिपेयर ही नहीं कर पाते हैं कुछ लोग, क्योंकि जैसे इसमें और ये प्रेशर ही नहीं बन पाता, प्रेशर दब जाएगा फिर छूट जाएगा, ऐसे तो ऐसे में आपको ये चेंज करवाना पड़ता है। फिर कुछ लोग सोचते हैं कि क्या मैं डिस्क ब्रेक हटा के ड्रम ब्रेक लगवा सकता हूँ, ये बहुत सारे सवाल होते हैं, तो उसकी अलग वीडियो बनेगी। अभी खर्चे की बात करें, अगर आपकी ये मेजर किट ख़राब हो जाती है तो जैसे डुप्लीकेट लगवाएंगे ढाई सौ रुपये की, नहीं तो पाँच सौ छः सौ रुपये में, हर गाड़ियों की अलग अलग है, कुछ की हज़ार रुपये की भी आती है। तो ये जो मेजर किट रहती है ये आपको चेंज हो जाएगी। अगर आप बार बार खोल के ऑयल चेक कर रहे हैं इसका, तो यहाँ पर एक रबड़ होती है, वो फूल जाती है और फूलने के बाद वो ख़राब हो जाती है, फिर वो लग नहीं पाती, इसलिए आपके मतलब आपको बहुत ज़्यादा नुकसान होता है। तो अगर देखा जाए तो यहाँ पर अगर ये डिस्क पैड चेंज करवाएंगे, देखिए ये ढाई सौ रुपये का भी, तीन सौ रुपये का, पाँच सौ, एक हज़ार रुपये का भी आता है, डुप्लीकेट सौ, डेढ़ सौ, दो सौ रुपये का भी आता है, तो मतलब इसमें भी लग जाता है। लेकिन लगाने में हर कोई पारंगत नहीं होता, इसलिए हर कोई इसको लगा नहीं सकता है। और अगर लगाएगा तो आपकी ब्रेक जाम चलने लगेगी, क्योंकि उसमें एयर निकालना पड़ता है, यहाँ पर एयर के लिए बना हुआ है, मतलब बहुत सारी चीज़ें होती हैं जिनको करने के बाद ये ब्रेक बिल्कुल विश्वसनीय होती है। तो यहाँ पर अगर मैं बताना चाहूँ, drum brake easy to use, easy to repair होती है, बहुत कम पैसे में रिपेयर हो जाती है। इसमें पुरानी होने पर खर्चे भी ज़्यादा आते हैं और थोड़ा सा दिक्कत होती है। तो यदि अगर आप चलाने में जैसे हार्ड कोर ब्रेकिंग चाहते हैं, आपको तुरंत ब्रेकिंग मिल जाए, आप ब्रेक लगाएं तुरंत गाड़ी रुक जाए, तो आपको डिस्क ब्रेक वाली लेनी चाहिए। अगर आपको पचास, साठ, सत्तर, अस्सी तक चलना है तो फिर आप ड्रम ब्रेक में काम चल जाएगा, आपकी कोई दिक्कत नहीं होगी। अगर आपको हाई स्पीड चलना है तो आपके लिए डिस्क ब्रेक ज़्यादा अच्छी रहेगी।
अगर आप बाद में पैसे कम खर्च करना चाहते हैं तो आपको ड्रम ब्रेक लेनी चाहिए। अगर आप बाद में अच्छे खासे पैसे या फिर प्रॉब्लम चाहते हैं तो फिर इसको ले सकते हैं। ऐसे अब सब रिपेयर हो जाती हैं, अब कोई दिक्कत नहीं आएगी, इसलिए आप डिस्क ब्रेक वाली ले सकते हैं। लेकिन अगर आप अनाड़ी हैं और अगर आप नए हैं तो आपको पहली बार अगर आप Bike खरीद रहे हैं तो आपको डिस्क ब्रेक की जगह ड्रम ब्रेक वाली Bike लेकर फिर धीरे धीरे चलाना सीखना चाहिए। उसके बाद आप इसको लें। क्यों, प्रॉब्लम क्या है, अगर आप इसमें ब्रेकिंग करेंगे तो आपको धीरे धीरे आदत पड़ जाएगी। लेकिन अगर आप नए नए हैं, अनाड़ी हैं, नूब हैं, और अगर आप अचानक देखिए ब्रेक अपनी जगह पर जैसे ही आप लगाएंगे तुरंत लगेगी, वो आपको माफ़ नहीं करेगी। ऐसे में क्या होगा कि जब आपके सामने कोई आएगा और आपने अचानक ब्रेक दबा दी तो फिर उसके बाद आप पलट जाएंगे, ब्रेक मानेंगे। इसलिए अगर आप अनाड़ी हैं, नूब हैं और अगर आप गाड़ी खरीद रहे हैं, डिस्क ब्रेक वाली खरीदना चाहते हैं, तो आपको एबीएस ब्रेकिंग सिस्टम वाली Bike खरीदनी चाहिए, जिससे कि आपकी जैसे अचानक ब्रेक लग जाए तो आप पलटे ना, गिरे ना। तो इसलिए इनका ध्यान दें। नॉर्मल ब्रेकिंग में आपको थोड़ा बहुत प्रॉब्लम हो सकती है, इसलिए आप ध्यान दें। मैंने आपको बताया कि इसमें बहुत ज़्यादा अगर जैसे ब्रेक शू और केबल आप चेंज करवाएंगे पाँच सौ रुपये में बन जाएगी, और अगर आप इसमें ब्रेक शू और ये सारी चीज़ें चेंज करवाएंगे तो पंद्रह सौ दो हज़ार रुपये भी लग सकते हैं, हज़ार पंद्रह सौ रुपये भी लग सकते हैं। तो इनका भी आपको ध्यान रखना है कि इतने पैसे आपके लग सकते हैं भाई। तो ये सब सोच समझ के ही आप ख़रीदें, कैसे रिपेयर होती हैं, क्या होता है, मैंने आपको पूरा जानकारी दे दी है इस वीडियो में। आपको जानकारी कैसी लगी? अभी मैं एबीएस ब्रेकिंग सिस्टम के फ़ायदे और नुकसान भी बताऊंगा। अभी मैंने आपको ड्रम ब्रेक के फ़ायदे और नुकसान बताए, डिस्क ब्रेक के फ़ायदे और नुकसान बताए। आपको ये वीडियो कैसी लगी? आप लोग शिकायत कर रहे थे कि मैं जैसे भाई टिप्स की वीडियो नहीं बना रहा हूँ, तो मैंने टिप्स की वीडियो बनाई, लेकिन आप लोग देखते नहीं हैं और लाइक नहीं करते हैं, इसलिए थोड़ा सा मज़ा नहीं आता। इसलिए भाई लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बहुत ज़रूरी है, इसलिए लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें। ये हमारी दोनों ही बाइकें हैं, ये प्लेटिना है, ये ये एफ जेड है। तो और आपको ये बताना चाहूँगा कि आप हमारे product M two R plus premium polish को ज़रूर यूज़ करें, microfiber cloth को ज़रूर यूज़ करें, जिससे आपकी Bike चमकती रहे। सबका डिस्क्रिप्शन में लिंक है, मीशो फ्लिपकार्ट अमेजन पर मिल रहे हैं। तो हमारी इस वीडियो को देखने के लिए, हमारे चैनल पर आने के लिए आपका दिल से धन्यवाद। आपका दिन शुभ रहे। धन्यवाद।